Good morning all of you. आज हम आप लोगों को Anm second year का सब्जेक्ट Midwifery में Midwifery में आज हम आप लोगों को पढ़ाएँगे एबनॉर्मलिटीज ऑफ प्रेगनेंसीज, गर्भावस्था में असामान्यताएँ। गर्भावस्था में असामान्यताएँ देखिए, वॉमिटिंग इन Pregnancy, Pregnancy में गर्भावस्था में वॉमिटिंग। तो इसमें देखिए, सामान्यतः वॉमिटिंग किसी रोग का लक्षण होता है। सामान्यतः हम मानते हैं कि वॉमिटिंग जो होती है, उल्टी जो होती है, किसी रोग का, डिजीज का जो है लक्षण होता है, सिम्टम होता है। परंतु Pregnancy में प्रोजेस्टेरोन के प्रभाव के कारण गर्भावस्था के आरंभ में स्त्री की पाचन तंत्र क्रिया विधि संदमित हो जाती है। परंतु जो Pregnancy की अवस्था में, गर्भावस्था में प्रोजेस्टेरोन के प्रभाव के कारण, इफेक्ट के कारण जो Pregnancy के आरंभ में स्त्री की पाचन तंत्र होती है, पाचन शैली होती है, पाचन क्रिया होती है, वह जो है संदमित हो जाती है, जिसके कारण उल्टी या वमन इमिसिस होता है, जिसके कारण जो है वॉमिटिंग या वमन इमिसिस होता है। परंतु कई बार यह वॉमिटिंग किसी रोग का लक्षण भी हो सकती है। वॉमिटिंग जो है किसी रोग का लक्षण जो है सिम्टम माना गया है, किसी रोग का कॉजेज या कारण या सिम्टम माना गया है। नेक्स्ट देखिए तो टाइप्स ऑफ वॉमिटिंग, वॉमिटिंग के प्रकार। Pregnancy में होने वाली वॉमिटिंग को निम्न प्रकार से वर्गीकृत किया गया है। Pregnancy में, गर्भावस्था में होने वाली जो वॉमिटिंग होती है, उल्टी होती है, उसको जो है निम्न प्रकार से वर्गीकृत किया गया है। इसमें जल्दी गर्भावस्था, ईयरली Pregnancy, इसमें देखिए गर्भावस्था के कारण उत्पन्न वॉमिटिंग, गर्भावस्था के कारण, Pregnancy के कारण उत्पन्न होने वाली वॉमिटिंग। नॉर्मल वॉमिटिंग यह प्रायः मॉर्निंग सिकनेस के कारण होती है। जो नॉर्मल वॉमिटिंग होती है वह प्राय जो है मॉर्निंग सिकनेस के कारण होती है, जो गर्भावस्था का लक्षण है। मॉर्निंग में सिकनेस के कम जो है थकान के कारण, थकावट के कारण जो वॉमिटिंग होती है उसे जो है नॉर्मल वॉमिटिंग कहते हैं, और यह जो है गर्भावस्था का लक्षण माना गया है। आगे देखिए एक्सेसिव आर सेवर वॉमिटिंग, यह हाइपर इमिसिस ग्रेविडेरम कहलाती है। यह जो है एक्सेसिव आर एस आर सेवर जो है वॉमिटिंग, यह क्या है, हाइपर इमिसिस ग्रेविडेरम कहलाती है। इसका उपचार किया जाना आवश्यक होता है, इसका जो है ट्रीटमेंट किया जाना जो है जरूरी होता है। नेक्स्ट देखिए सेकंड, गर्भावस्था से असंबंधित वॉमिटिंग, गर्भावस्था से असंबंधित वॉमिटिंग यह किसी रोग के कारण उत्पन्न होती है। यह इस प्रकार की वॉमिटिंग जो है किसी बीमारी के कारण उत्पन्न होती है।
नेक्स्ट है देरी से गर्भावस्था, लेट प्रेगनेंसी। इसमें देखिए गर्भावस्था के कारण उत्पन्न वोमिटिंग, देरी से गर्भावस्था लेट प्रेगनेंसी में जो है गर्भावस्था में प्रेगनेंसी में जो वोमिटिंग होती है तो मॉर्निंग सिकनेस जारी रहती है, जिसके कारण वोमिटिंग होती है। इसमें जो है मॉर्निंग सिकनेस, मॉर्निंग सुबह थकान जो है जारी रहता है, जिसके कारण जो है वोमिटिंग होती है, उल्टी होती है। नेक्स्ट प्री एक्लेम्पसिया, प्री इसका जो है कारण हो सकता है गर्भावस्था के कारण उत्पन्न वॉमिटिंग का कारण प्री एक्लेम्पसिया भी हो सकता है। गर्भावस्था से असंबंधित वॉमिटिंग, इसमें देखिए यह किसी रोग के कारण उत्पन्न होती है, यह जो है किसी डिजीज के कारण उत्पन्न होता है जिसका गर्भावस्था प्रेगनेंसी में कोई संबंध नहीं होता। यह वॉमिटिंग जो है किसी डिजीज के कारण उत्पन्न होता है जिसका प्रेगनेंसी से कोई संबंध नहीं होता है। वॉमिटिंग जो प्रेगनेंसी के कारण उत्पन्न नहीं होती है उसका उचित उपचार एवं सर्जरी की जा सकती है। जो वॉमिटिंग जो है किसी रोग के कारण उत्पन्न होती है उसका उचित उपचार व सर्जरी किया जा सक किया जाता है, प्रेगनेंसी के कारण नहीं होता। यह जो वॉमिटिंग प्रेगनेंसी के कारण नहीं होती है। आगे देखिए सुबह की अस्वस्थता, सिंपल वॉमिटिंग और मॉर्निंग सिकनेस। सुबह की अस्वस्थता, इसे एमेसिस ग्रेविडेरम भी कहते हैं। इसे जो है सुबह की सिंपल वॉमिटिंग और मॉर्निंग सिकनेस को जो एमेसिस ग्रेविडेरम भी कहते हैं। यह गर्भावस्था प्रथम तिमाही फर्स्ट ट्राइमेस्टर ट्राइमेस्टर का एक प्रमुख लक्षण होता है। ये प्रथम और तिमाही, प्रथम से तिमाही फर्स्ट ट्राइमेस्टर का जो है एक प्रमुख लक्षण होता है, सिम्टम होता है। यह जो है प्रेगनेंसी के प्रथम तिमाही फर्स्ट ट्राइमेस्टर का जो है एक प्रमुख सिम्टम होता है। गर्भावस्था होने की स्थिति में, प्रेगनेंसी होने की स्थिति में प्रोजेस्टेरोन हार्मोन्स का स्तर बढ़ जाता है। प्रोजेस्टेरोन जो हार्मोन्स होता है उसका स्तर जो है बढ़ जाता है, जिसके कारण स्त्री के शरीर की पेशियां शिथिल हो जाती हैं। इसी के कारण जो है प्रोजेस्टेरोन हार्मोन्स के बढ़ जाने के कारण जो है स्त्री के जो शरीर की जो पेशियां होती हैं वह शिथिल पड़ जाती हैं, कमज़ोर हो जाती हैं, शिथिल हो जाती हैं। उसमें हाथ जो है जिसके कारण जैसे प्रोजेस्टेरोन हार्मोन का स्तर बढ़ जाता है, जिसके कारण जो है स्त्री के शरीर का जो की जो पेशियां हैं, मसल्स हैं, वह शिथिल हो जाती हैं, अर्थात कि मसल टोन डिक्रीज हो जाती है। मसल टोन के कम हो जाने से संपूर्ण जो गैस्ट्रो इंटेस्टिनल ट्रैक्ट की मोटिलिटी होती है वह कम हो जाती है, जिसके कारण गैस्ट्रिक कंटेंट का रेगुलेशन जो है होता है एवं वॉमिटिंग होती है। आगे देखिए प्रबंधन मैनेजमेंट किस तरह से करें।
इसका वॉमिटिंग का जो है मैनेजमेंट किस तरह से करें तो देखिए इसमें फर्स्ट है गर्भावस्था में आरंभ होने वाली सिंपल वॉमिटिंग के उपचार के लिए रोगी का इसका कारण एवं स्वतः समाप्ति के बारे में बताया जाता है। रोगी को जो है इसके कारण व स्वतः समाप्ति के बारे में बताया जाता है। इस प्रकार रोगी के पेशेंट के एनर्जिटी में अनावश्यक वृद्धि को अवॉइड किया जाता है। इस प्रकार जो है पेशेंट की जो एनर्जिटी में अनावश्यक जो वृद्धि है उसको अवॉइड किया जाता है। आगे रोगी को एंटीनेटल एक्सरसाइज करने के लिए इनकरेज किया जाता है। रोगी को जो एंटीनेटल एक्सरसाइज करने के लिए इनकरेज किया जाता है, प्रोत्साहित किया जाता है, क्योंकि यह जो है एक्सरसाइज गर्भावस्था में प्रेगनेंसी में होने वाले परिवर्तनों के प्रति शीघ्र अनुकूलन स्थापित करने में मदद करती है। क्योंकि जो ये एक्सरसाइज है वह प्रेगनेंसी में होने वाले जो परिवर्तन होते हैं, चेंजेज होते हैं, उसके प्रति जो है शीघ्र तेजी से अनुकूलन स्थापित करने में मदद करती है। नेक्स्ट देखिए, रोगी को, पेशेंट को ऑयली एंड स्पाइसी फ़ूड को अवॉइड करने के लिए जो है इनकरेज किया जाता है। पेशेंट को ऑयली और स्पाइसी फ़ूड के लिए जो है अवॉइड किया जाता है, अवॉइड करने के लिए जो है प्रोत्साहित किया जाता है। रोगी को भोजन में सूखे टोस्ट एवं बिस्किट देने के लिए इनकरेज किया जाता है। पेशेंट को भोजन में सूखा टोस्ट और बिस्किट लेने के लिए जो है प्रोत्साहित किया जाता है, इनकरेज किया जाता है। नेक्स्ट देखिए, पेशेंट रोगी को पर्याप्त मात्रा में ओरल फ़ूड लेने के लिए इनकरेज किया जाता है। पेशेंट को इस वॉमिटिंग की अवस्था में जो पेशेंट को, स्त्री को या पेशेंट को जो है पर्याप्त मात्रा में ओरल फ़ूड लेने के लिए जो है प्रोत्साहित किया जाता है, बढ़ावा दिया जाता है, उसे प्रोत्साहित किया जाता है कि ये जो है उसे जो है पर्याप्त मात्रा में ओरल फ़ूड लेना चाहिए। आगे देखिए, यदि आवश्यकता हो तो कुछ कुछ एंटीमेटिक ड्रग जैसे ट्री फ्लूपेराजिन का उपयोग किया जाता है। प्रेगनेंसी में यदि ज़रूरी हो तो कुछ एंटीमेटिक जो ड्रग होते हैं, एंटीमेटिक जो ड्रग होते हैं जैसे ट्री फ्लू फ्लूपेराजिन का उपयोग किया जाता है वॉमिटिंग से बचने के लिए।
हाँ,
Thank you. I love you.
असल में यही मेरा अकेलापन था।